नमस्कार दोस्तों, Educational Talks में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस video में हम आपको बताएंगे Indian Navy MR का मॉडल टेस्ट पेपर। और दोस्तों इसमें हर क्वेश्चन के लिए आपको 8 से 10 सेकंड का समय भी दिया गया है। ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस video के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, समय को न गवाते हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा यह कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ललित कला अकादमी निम्न में से किसके अध्ययन और शोध को बढ़ावा और प्रोत्साहन देती है? तो इसका सही आंसर होगा ललित कला अकादमी निम्न में से चित्रकला, शिल्पकला और वास्तुकला के अध्ययन को, शोध कला को बढ़ावा और प्रोत्साहन देती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संसार का सबसे पुराना शहर कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा संसार का सबसे पुराना शहर एथेंस है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हजारों झीलों का देश के नाम से किस देश को जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा हजारों झीलों के देश के नाम से फिनलैंड को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा सीमांत गांधी के नाम से खान अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा यह ट्रॉफी फुटबॉल खेल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जैन धर्म की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर होगा जैन धर्म की स्थापना महावीर ने की थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगरतला राज्य की राजधानी क्या है? तो इसका सही आंसर होगा अगरतला राज्य की राजधानी त्रिपुरा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा साइना नेहवाल निम्न में से बैडमिंटन खेल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय इतिहास में किस युग को स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है?
तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से गुप्त काल को भारतीय इतिहास के युग में स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से क्या इंटरनेट से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से ईमेल इंटरनेट से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस वर्ष में त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था? तो इसका सही आंसर होगा इन राज्यों को पूर्ण राज्य का दर्जा उन्नीस सौ बहत्तर में मिला था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से यह गेंडा के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चक दे इंडिया फ़िल्म में कौन सा खेल दर्शाया गया है? तो इसका सही आंसर होगा इस फ़िल्म में हॉकी खेल दर्शाया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिखों की पवित्र पुस्तक कौन सी है? तो इसका सही आंसर होगा सिखों की पवित्र पुस्तक गुरु ग्रंथ साहिब है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से सबसे ठंडा ग्रह वरुण है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे बड़े और सबसे गहरे महासागर का नाम क्या है? तो इसका सही आंसर होगा सबसे बड़े और सबसे गहरा महासागर प्रशांत महासागर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फिनलैंड की राजधानी क्या है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से हेलसिंकी फिनलैंड की राजधानी है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश में कोयले का सर्वोच्च भंडार है? तो इसका सही आंसर होगा यूएसए में कोयले का सर्वोच्च भंडार है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, महानदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा कटक शहर महानदी के तट पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है? तो इसका सही आंसर होगा बिहू असम राज्य का लोक नृत्य है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में कौन सा दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया जाता है?
तो इसका सही आंसर होगा भारत में निम्न में से पद्म विभूषण पुरस्कार सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जंतर मंतर कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से राजस्थान में जंतर मंतर स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मराठा साम्राज्य का दूसरा संस्थापक किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा मराठा साम्राज्य का दूसरा संस्थापक बाजीराव एक को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस समझौते का लक्ष्य हिंदू मुस्लिम मतभेदों को सुलझाना था? तो इसका सही आंसर होगा निम्नलिखित में से लखनऊ समझौते का लक्ष्य हिंदू मुस्लिम मतभेदों को सुलझाना था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से पेंसिल में क्या इस्तेमाल होता है? तो इसका सही आंसर होगा ग्रेफाइट पेंसिल में इस्तेमाल होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आराम से बैठे हुए आदमी की प्रति मिनट सामान्य नाड़ी दर क्या होती है? तो इसका सही आंसर होगा आराम से बैठे हुए आदमी की प्रति मिनट सामान्य नाड़ी दर बहत्तर से अस्सी होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किस धातु में जंग नहीं लगता? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से सोने में जंग नहीं लगता। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका सही आंसर होगा साधारण नमक का रासायनिक नाम NaCl है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बिजली की इकाई क्या है? तो इसका सही आंसर होगा वाट बिजली की इकाई है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सौरमंडल में सबसे ज्यादा चमकने वाला ग्रह कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से शुक्र ग्रह सौरमंडल में सबसे ज्यादा चमकने वाला ग्रह है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आयतन के हिसाब से वायुमंडल में किस गैस की प्रतिशत दर सबसे ज्यादा है?
तो इसका सही आंसर होगा नाइट्रोजन गैस की प्रतिशत दर सबसे ज्यादा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ठोस पदार्थों का गैस में सीधे बदलाव की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा इस बदलाव की प्रक्रिया को सब्लिमेशन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उस जगह को क्या कहते हैं जहां मधुमक्खियों को रखा और पाला जाता है? तो इसका सही आंसर होगा उस जगह को एपियरी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नीचे दी गई कौन सी कार्य प्रणाली खनिज संरक्षण से नाता नहीं रखती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से खपत पर नियंत्रण कार्य प्रणाली खनिज संरक्षण से नाता नहीं रखती। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बॉक्साइट खनिज से कौन सी धातु प्राप्त होती है? तो इसका सही आंसर होगा बॉक्साइट खनिज से निम्न में से लोहा धातु प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नीचे लिखे हुए कारणों में से कौन जंगलों की बर्बादी के लिए जिम्मेदार नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से बीमारियों तथा कीट जिम्मेदार नहीं है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आंखों का रंग किसके कारण होता है? तो इसका सही आंसर होगा आइरिस के कारण आंखों का रंग होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जब एक चार्ज पास रखी वस्तु पर अपने से उल्ट वैद्युत चार्ज पैदा कर देता है तो उस चार्जन को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा उस चार्जन को कन्वेक्शन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ध्वनि की गति किस माध्यम में सबसे तेज होती है? तो इसका सही आंसर होगा ध्वनि की गति निम्न में से द्रव्य में सबसे अधिक तेज होती है। आगे दोस्तों कुछ मैथ के क्वेश्चन हैं, ये आपको कॉपी पेन से सोल्व करने पड़ेंगे, समय आपको उतना ही मिलेगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन जरूर दबाइए ताकि आगे हमारी आने वाली वीडियो आपको इसी तरह समय समय पर मिलती रहे। और दोस्तों इस video में आपके कितने क्वेश्चन सही हैं वो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।